Yes, good morning dear students. आज अपन स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 7.3 के वन से लेके फोर तक के क्वेश्चंस। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें उसका फर्स्ट पार्ट आपको दिया हुआ है two x plus three y is equal to sine y. Okay, और इसको, इसका अवकलन करके हमें d y by d x की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो आप इसका x के सापेक्ष अवकलन करें तो यह होगा d upon d x two x plus d upon d x three y is equal to d upon d x sine y. Okay, तो अब यहाँ पर जो टू और थ्री है वे अचर पद है, इसलिए ये बाहर होंगे। तो आप इसे लिख सकते हैं two d upon d x x plus three into d upon d x y is equal to d upon d x sine y. Okay, और इसे आप सीधा भी लिख सकते हैं। <clears throat> अब आप इनका अवकलन कीजिए तो टू इंटू एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलन होगा one plus three into y का एक्स के सापेक्ष अवकलन होगा d y by d x is equal to, अब साइन वाई है उसका अवकलन दो बार होगा, पहले साइन का होगा और फिर वाई का होगा। तो साइन का होगा कोस, अब कोस है वह अकेला नहीं होगा, कोस के साथ वाई आएगा, इंटू वाई का अवकलन d y by d x. Okay, तो अब d y by d x वह दो पदों में है, इसलिए इन्हें अपन एक तरफ करेंगे। तो आप इसे लिखें three is equal two is equal to cos y into d y by d x minus three into d y by d x. Okay, अब आप यहाँ से d y by d x को कॉमन लें तो यह बन जाएगा two is equal to cos y minus three into d y by d x. तो इसलिए इस क्वेश्चन के लिए d y by d x की जो वैल्यू है वह होगी two upon cos y minus three. Okay, यह इस क्वेश्चन का आंसर होगा। नेक्स्ट इसका सेकंड पार्ट हमें दिया हुआ है बी, उसमें दिया हुआ है x square plus x into y plus y square is equal to two hundred. Okay, तो यहाँ पर भी हमें d y by d x की वैल्यू चाहिए, तो इसलिए एक्स के सापेक्ष अवकलन करना होगा। तो आप लिखें एक्स के सापेक्ष अवकलन से, तो इसे आप लिखेंगे d upon d x x square plus d upon d x x into y plus d upon d x y square is equal to d upon d x two hundred.
ओके, अब आप इसका अवकलन कर दीजिए। तो एक्स स्क्वायर का अवकलन होता है टू एक्स प्लस, अब यहाँ पर जो एक्स और वाई है वे गुणा में दिए हुए हैं, इसलिए गुणा का नियम लगेगा। तो आप यहाँ पर गुणा का नियम लगाएं, तो आप लिखें पहला पद गुणा दूसरे पद का अवकलन है वह वाई है, इसलिए d y by d x होगा, प्लस दूसरा पद इंटू पहले पद का अवकलन होगा one, okay, plus y square, तो वाई स्क्वायर में पहले घात का अवकलन होगा तो यह होगा टू वाई। अब वाई का अवकलन करें तो यह बन जाएगा d y by d x is equal to zero, क्योंकि जो 200 है वह एक अचर पद है और अचर का अवकलन हमेशा शून्य होता है, यह आपको मालूम ही है। तो अब आप यहाँ देखें कि जिन पदों में d y by d x है उन्हें एक तरफ रखेंगे, तो आप यहाँ से इस पद में से और इस पद में से d y by d x को कॉमन लें तो यह बन जाएगा x plus two y into d y by d x is equal to, अब ये जो दोनों पद हैं इनको आप आर एच एस में शिफ्ट करेंगे तो ये नेगेटिव हो जाएंगे, तो यह बन जाएगा आपका माइनस टू एक्स और माइनस वाई, यहाँ से आप माइनस कॉमन लेंगे तो इस प्रकार से बन जाएगा। तो अब आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि अतः d y by d x की वैल्यू जो है वह होगी minus two x plus y upon x plus two y. Okay, यह इस क्वेश्चन के लिए d y by d x की वैल्यू होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन अब अपन देखते हैं सेकंड। तो सेकंड का जो ए पार्ट है उसमें हमें दिया हुआ है root x plus root y is equal to root a. Okay, तो अब आपको यहाँ पर भी d y by d x चाहिए, इसलिए अवकलन एक्स के सापेक्ष होगा। आप लिखें एक्स के सापेक्ष अवकलन से, तो d upon d x root x plus d upon d x root y is equal to d upon d x root a. Okay, अब आप इसका अवकलन करें तो रूट एक्स का अवकलन है वह होता है one upon two root x. Okay, इसी प्रकार से रूट वाई का अवकलन होगा one upon two root y, और फिर वाई का अवकलन है तो वह होगा d y by d x, और यहाँ पर एक्स का अवकलन है वह वन होता है, इसलिए आपने यहाँ पर लिखा नहीं। Is equal to जो रूट ए है वह अचर पद है, इसलिए इसका अवकलन है वह शून्य होगा। आप यहाँ जीरो लिखें। अब आप इसे और सरल कर लें फर्दर, तो यह बन जाएगा one upon two root y into d y by d x is equal to minus one upon two root x. यहाँ पर इस टू से यह टू कैंसिल हो जाएगा, और ये जो रूट वाई है इसको आप आर एच एस में शिफ्ट करें तो यह बन जाएगा d y by d x is equal to minus root y upon root x, और यही इस क्वेश्चन के लिए d y by d x का मान होगा। नेक्स्ट इसका बी पार्ट देखते हैं। तो बी पार्ट में हमें दिया हुआ है Tan x plus y plus tan x minus y is equal to four. Okay, तो यहाँ पर भी आप x के सापेक्ष अवकलन करें तो यह हो जाएगा आपका d upon d x tan x plus y plus d upon d x tan x minus y is equal to d upon d x four. तो अब आप यहाँ पर इनका अवकलन करें तो टेन का जो अवकलन है वह सेक स्क्वायर होता है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे सेक स्क्वायर। अब सेक स्क्वायर के साथ में हमें कोण चाहिए तो कोण है वह एक्स प्लस वाई ही रहेगा इनटू। अब आप इस कोष्ठक के अंदर आए तो कोष्ठक में आपको x plus Y मिल रहा है, तो x का अवकलन है वह तो होगा वन और y का अवकलन होगा d y by d x. Okay, इसी प्रकार से यहाँ पर भी दो बार अवकलन होगा, पहले टेन का और फिर x minus Y का। तो टेन का अवकलन होगा sec square x minus y as it is रहेगा। अब आप x का अवकलन करें कोष्ठक के अंदर आने के बाद, तो x का अवकलन होगा वन और y का होगा d y by d x और माइनस की जगह माइनस रहेगा। अब चार है वह एक अचर संख्या है, इसलिए इसका अवकलन है वह शून्य होगा। <clears throat> Okay, अब आप इसे सरल कर लीजिए तो sec square x plus y को अपन अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो यह बन जाएगा sec square x plus y one से मल्टीप्लाई करने पर plus sec square x plus y into d y by d x plus sec square x minus y को भी अंदर मल्टीप्लाई करें तो यह बन जाएगा sec square x minus y minus sec square x minus y into d y by d x is equal to zero. Okay, अब आप यहाँ पर देखें कि जो d y by d x है वह सेकेंड और फोर्थ टर्म में है, तो इनको आप एक तरफ रखें तो आप इसे लिखें sec square x plus y, ये और ये पद अपन ने एल एच एस में ही रखा, और जो d y by d x के पद हैं उन्हें आप आर एच एस में ले जाएं। तो जब ये पद आर एच एस में जाएगा तो यह प्लस का होगा, तो इसे लिखेंगे अपन sec square x minus y into d y by d x, और यह प्लस का है तो यह आर एच एस में जाने से यह हो जाएगा माइनस का, minus sec square x plus y into d y by d x. Okay, अब आप वहाँ से d y by d x को कॉमन लें तो यह बन जाएगा sec square x plus y plus sec square x minus y, okay, is equal to sec square x minus y minus sec square x plus y into d y by d x. अब यहाँ से चूँकि हमें d y by d x की वैल्यू चाहिए तो इसलिए d y by d x के गुणा में जो पद है वह इस तरफ बटा में भेज देंगे, तो यह बन जाएगा अतः d y by d x is equal to sec square x plus y plus sec square x minus y upon sec square x minus y minus sec square x plus y. Okay, और यही इस क्वेश्चन के लिए d y by d x की वैल्यू होगी। ओके, नेक्स्ट अब अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड का ए पार्ट। तो इसमें आपको दिया हुआ है sine x plus two cos square y plus x into y is equal to zero. Okay, यह इक्वेशन दी हुई है हमें। यहाँ से भी हमें इसको x के सापेक्ष अवकलन करके d y by d x की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो आप x के सापेक्ष अवकलन करें इसका, तो यह बन जाएगा d upon d x sine x plus two को अपन बाहर लिख देते हैं क्योंकि यह अचर पद है, d upon d x cos square y plus d upon d x x into y is equal to zero. Okay, तो अब आप यहाँ पर साइन एक्स का अवकलन करें तो साइन एक्स वह सूत्रों में दिया हुआ होता है, साइन एक्स का फॉर्मूला होता है वहाँ पे, तो साइन एक्स का अवकलन होता है cos x plus two into cos square y का अवकलन तीन बार होगा, पहले घात का अवकलन होगा, फिर कोस का अवकलन होगा और फिर वाई का अवकलन होगा। तो घात का अवकलन कर रहे हैं तो यह होगा टू कोस वाई। ओके, जो घात है वह आगे आ जाती है और एक घात कम हो जाती है उसी वैल्यू पे। <clears throat> इंटू अब कोस वाई का अवकलन करें तो कोस वाई का अवकलन होता है माइनस साइन वाई और वाई का अवकलन होगा d y by d x. Okay, plus अब आपको वहाँ एक्स और वाई में गुणा का नियम लगाना होगा क्योंकि वे गुणा में दिए हुए हैं, तो गुणा का नियम लगाएं आप, पहली संख्या गुणा दूसरी का अवकलन प्लस दूसरी संख्या गुणा पहली का अवकलन इज इक्वल टू जीरो, क्योंकि जीरो का अवकलन वह जीरो ही रहेगा, अचर पद है। अब इसे आप सरल कर लीजिए तो यह बन जाएगा कोस एक्स प्लस, सॉरी यहाँ माइनस होएगा क्योंकि ये माइनस है, minus two into two is four cos y sine y d y by d x plus x into d y by d x plus y is equal to zero. अब यहाँ पर भी जो d y by d x की टर्म है उन्हें आप एक तरफ रखें, तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं कि cos x plus y is equal to cos x और वाई को आपने एल एच एस में ही रखा और इन दोनों को आर एच एस में शिफ्ट कर दें, तो यह बन जाएगा four cos y sine y d y by d x minus x into d y by d x. Okay, अब आप यहाँ से d y by d x को कॉमन ले लीजिए, तो यह बन जाएगा <clears throat> cos x plus y is equal to four cos y sine y minus x into d y by d x. Okay, और यहाँ से अब आप इसे सरल करेंगे तो अपन लिख सकते हैं कि अतः d y by d x की जो वैल्यू है वह होगी cos x plus y upon four cos y sine y minus x. Okay, यह इस क्वेश्चन के लिए d y by d x की वैल्यू होगी, या फिर आप इसे चाहें तो इस प्रकार भी लिख सकते हैं d y by d x is equal to cos x plus y upon two sine two y minus x. Okay, क्योंकि यहाँ पे आपने साइन टू ए का फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, टू साइन ए कोस ए, तो इसलिए यहाँ से टू है वह यहाँ पे आ जाएगा, तो यह बन गया two sine two y. Okay, तो इसको आप एक बार नोट कर लीजिए। यस, अब अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकेंड पार्ट। तो इसमें आपको दिया हुआ है x into root y plus y into root x is equal to one. Okay, तो यहाँ पे भी हमें d y by d x की वैल्यू चाहिए, तो इसलिए आपको x के सापेक्ष अवकलन करना होगा। तो आप लिखें x के सापेक्ष अवकलन से, तो यह बन जाएगा d upon d x x into root y plus d upon d x y into root x is equal to d upon d x one. Okay, अब आप यहाँ पर गुणा का नियम लगाएं, क्योंकि ये दोनों और ये दोनों पद वे गुणा में है, तो इसलिए गुणा का नियम लगेगा। तो आप लिखें पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या का अवकलन प्लस दूसरी संख्या गुणा पहली संख्या का अवकलन। ओके, यह आपने गुणा का नियम लगाया यहाँ पे पहले पद में। <clears throat> इसी प्रकार से दूसरे पद में भी गुणा का नियम लगेगा, तो आप वापस से गुणा का नियम लगाएं, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या का अवकलन प्लस दूसरी संख्या गुणा पहली संख्या का अवकलन is equal to d upon d x one. Okay, अब आप इसको सरल कर लीजिए, इनका अवकलन कर देंगे तो यह हो जाएगा x into root Y का अवकलन दो बार होगा, पहले रूट का होगा और फिर वाई का होगा। तो रूट का अवकलन होता है वन अपॉन टू रूट, अब रूट के अंदर आप वाई ही लिखेंगे, इंटू वाई का अवकलन d y by d x plus root y ऐसा का ऐसा, एक्स का अवकलन होगा <clears throat> वन। ओके, प्लस यहाँ पे अब आप सेकंड ये जो मझला कोष्टक है इसको सरल कर रहे हैं तो y ऐसा का ऐसा, रूट एक्स का अवकलन one upon two root x, और x का लिखना चाहें तो गुणा में एक लिख सकते हैं, plus root x into y का अवकलन हो जाएगा d y by d x is equal to zero, क्योंकि एक है वह अचर पद है इसलिए इसका अवकलन जीरो होगा। तो अब आप इसे सरल कर लीजिए तो यह बन जाएगा आपका x upon two root y, okay, plus root y plus y upon two root x plus root x into d y by d x is equal to zero. Okay, तो सॉरी यहाँ पे अपन ने d y by d x नहीं लिखा, तो x upon two root y into d y by d x plus, okay, तो यहाँ पे अब आप देखें कि इन दोनों पदों में d y by d x दिया हुआ है तो इसलिए इनको अपन एक साथ रखेंगे, क्योंकि हमें एट लास्ट में वैल्यू चाहिए d y by d x की, तो इसलिए आप इसे लिखें x upon two root y plus root x into d y by d x is equal to, ये दोनों पद आप आर एच एस में शिफ्ट करें तो ये नेगेटिव होंगे दोनों पद, तो आप इसे लिख सकते हैं root y plus y upon two root x. Okay, और यहाँ से आप लिख सकते हैं कि अतः d y by d x की जो वैल्यू है वह होगी minus root y upon root y plus y upon two root x upon x upon two root y plus root x. Okay, और यही इस क्वेश्चन के लिए d y by d x की वैल्यू होगी। नेक्स्ट अब अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ और इसका ए पार्ट। तो इसमें आपको दिया हुआ है x square plus y square का whole square is equal to x into y. Okay, तो यहाँ पे भी हमें d y by d x चाहिए, तो इसलिए आप एक्स के सापेक्ष अवकलन करें इसका, तो या फिर पहले अपन ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं यहाँ पर, तो यह बन जाएगा x की पावर फोर प्लस वाई की power four plus two into x square into y square is equal to x into y. Okay, आपने यहाँ पर ए प्लस बी के होल स्क्वायर का नियम लगाया है। अब आप इसे सरल कर लीजिए x के सापेक्ष अवकलन से, तो यह बन जाएगा d upon d x x की power four plus d upon d x y की पावर फोर प्लस टू अचर पद है बाहर लिख देंगे d upon d x x square into y square is equal to d upon d x x into y. Okay, अब आप यहाँ पर इनका अवकलन करें तो x की पावर फोर का अवकलन होगा फोर इंटू एक्स क्यूब। पहला जो नियम होता है घात का x की पावर n का, तो जो घात होती है उसे आप आगे लिखें और एक घात कम कर दें। तो चार को आपने आगे लिखा गुणा में और यहाँ पर चार से एक कम करेंगे तो शेष पावर बचेगी तीन। इसी प्रकार से y की पावर फोर का अवकलन होगा फोर इंटू वाई क्यूब और फिर y है इसलिए y का अवकलन होगा d y by d x. यहाँ पर भी आप लिख सकते हैं वन, क्योंकि x का x के सापेक्ष अवकलन होगा वन प्लस टू इंटू, यहाँ पे आप गुणा का नियम लगाएंगे तो पहली संख्या ऐसी की ऐसी रहेगी और y square का अवकलन करें तो यह होगा two y d y by d x plus दूसरी संख्या ऐसी की ऐसी, एक्स स्क्वायर का अवकलन होगा टू एक्स। ओके, और बराबर का चिन्ह लगाएं यहाँ पर। अब x इंटू वाई में भी गुणा का नियम लगेगा तो पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या का अवकलन प्लस दूसरी संख्या गुणा पहली संख्या का अवकलन। ओके, अब अपन इसे सरल कर लेते हैं तो यह बन जाएगा four x cube plus four y cube d y by d x plus two into two x square y d y by d x plus two x y square is equal to x d y by d x plus y. Okay, तो यहाँ पे आप देखें कि d y by d x वह तीन जगह दिया हुआ है तो उन तीनों को आप एक साथ लिखेंगे। तो पहले इसे और सरल करें, टू को अंदर मल्टीप्लाई करें तो यह बन जाएगा आपका four x cube plus four y cube d y by d x plus two को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा four x square into y d y by d x plus two into two is four x into y square is equal to x d y by d x plus y. Okay, अब अपन इसको सरल कर लेते हैं तो नेक्स्ट लाइन जो बनेगी वह होगी four y cube into d y by d x, okay, plus four x square into y d y by d x. और इस टर्म को आप एल एच एस में शिफ्ट करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस का पद, minus x d y by d x, okay, is equal to y है वह अपनी जगह रहेगा और उस साइड से आप फोर एक्स क्यूब को इधर लाएंगे तो यह होगा माइनस का, और साथ में यह टर्म भी इधर जाएगी आर एच एस में तो यह भी बन जाएगा माइनस का four x into y square, okay. अब आप इसे और सरल कर लीजिए तो यहाँ से d y by d x को कॉमन लें तो यह बन जाएगा four y cube plus four x square into y minus x into d y by d x is equal to y minus four x cube minus four x into y square, okay. तो अब हमें चूंकि d y by d x की वैल्यू चाहिए तो इसलिए यह जो पद है इसको आप आर एच एस में शिफ्ट कर दें तो आप लिखें कि अतः d y by d x is equal to y minus four x cube minus four x into y square upon four y cube plus four x square into y minus x, okay. यह इस क्वेश्चन के लिए d y by d x की वैल्यू होगी। <clears throat> नेक्स्ट अब अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ का बी पार्ट। तो इसका जो बी पार्ट है इसमें हमें दिया हुआ है sine x into y plus x upon y is equal to x square minus y, okay. तो यहाँ पर भी हमें d y by d x की वैल्यू ही चाहिए तो इसलिए आप एक्स के सापेक्ष अवकलन करें। एक्स के सापेक्ष अवकलन से तो यह बन जाएगा d upon d x sine x into y plus d upon d x x upon y is equal to d upon d x x square minus d upon d x y. तो आप इसका अवकलन करें तो यहाँ पर यह अवकलन वह दो बार होगा, पहले साइन का अवकलन होगा और फिर जो कोण है इसका उसमें x गुणा y में गुणा का नियम लग जाएगा। तो आप साइन का अवकलन लिखें, साइन का अवकलन होता है कोस, कोण है वह एक बार एज it is रहेगा। अब आपको इस कोण का अवकलन करना है तो x और y में गुणा का नियम लगाएंगे तो यह बन जाएगा पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या का अवकलन प्लस दूसरी संख्या means y as it is और पहली संख्या का अवकलन वह वन हो जाएगा क्योंकि x का x के सापेक्ष अवकलन वन होता है।
प्लस अब आप यहाँ पर देखें कि x और y है वे बटा में दिए हुए हैं, इसलिए यहाँ पे आपको भाग का नियम लगाना होगा। तो आप भाग का नियम लगाएं तो आप लिखें बटा में y का स्क्वायर, यहाँ आप लिखेंगे y इंटू अंश का अवकलन, तो अंश का जो अवकलन है वह x का अवकलन करना एक होगा। ओके, भाग का जो नियम है वह आप दे, देखें यहाँ पे पूरा अप्लाई कर सकते हैं। प्लस माइनस अंश इंटू हर का अवकलन, तो y का x के सापेक्ष अवकलन होगा d y by d x. Okay, is equal to x square का अवकलन करना है तो यह होगा टू एक्स माइनस वाई का अवकलन होगा d y by d x. अब आपको यहाँ से d y by d x के पदों को एक तरफ करना होगा, तो इसलिए इस इक्वेशन को सोल्व करें थोड़ा और, तो इसको आप अंदर मल्टीप्लाई करें तो यह बनेगा x into cos x y d y by d x plus y into cos x y, okay, plus y square से आप इन दोनों पदों को डिवाइड कर दीजिए, तो y into one करेंगे y, y में y square से डिवाइड करेंगे तो यह बच जाएगा वन अपॉन वाई। ओके, क्योंकि y अपॉन वाई स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से आपको वन अपॉन वाई ही मिलेगा इसको सोल्व करने से। माइनस एक्स में वाई स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो एक्स अपॉन वाई स्क्वायर ही रह जाएगा, d y by d x is equal to two x minus d y by d x. Okay, अब आप d y by d x के जो भी पद है उन्हें एक तरफ लिख दीजिए, तो यह हो जाएगा x into cos x y d y by d x minus x upon y square d y by d x plus d y by d x is equal to two x अब है ऐसा का ऐसा रहेगा, और एल एच एस से उन पदों को आप आर एच एस में शिफ्ट करें जिनमें d y by d x नहीं है, तो ये पद आर एच एस में जाएगा तो minus y into cos x y, और यह पद आर एच एस में जाएगा तो minus one upon y. Okay, अब आप इनमें से d y by d x को कॉमन लें तो यह बन जाएगा x into cos x y minus x upon y square plus one d y by d x is equal to two x minus y into cos x y minus one upon y. Okay, अब आप इसे और सरल कर सकते हैं लघुत्तम लेकर, तो यदि अपन लघुत्तम लेंगे एल एच एस में तो वाई स्क्वायर आएगा, तो वाई स्क्वायर है वाई, अब यहाँ पर बटा में एक है तो इसलिए यह वैल्यू इससे मल्टीप्लाई होगी, तो आप इसे लिखें x into y square into cos x y minus x plus y square, okay, क्योंकि यहाँ पर भी बटा में एक ही है तो इसलिए यह वैल्यू ऊपर मल्टीप्लाई होगी into d y by d x is equal to, यहाँ पे आप y को लघुत्तम लें तो यह बनेगा two x y minus y square into cos x y और माइनस वन। इस y से अपन इस पावर को कैंसिल कर सकते हैं। अब ये जो बटा में y है इसे आप एल एच एस में ले जाएं, और सॉरी आर एच एस में शिफ्ट करें तो ये बटा में है इसलिए यह इधर मल्टीप्लाई में आएगी ऊपर वैल्यू, तो इसे आप लिख सकते हैं कि अतः d y by d x is equal to y को आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो y की एक एक पावर बढ़ जाएगी, तो यह बनेगा two x y square minus y cube into cos x y minus y, okay, upon में यह वैल्यू एज it is रहेगी, तो x into y square into cos x y minus x plus y square, okay, और यह इस क्वेश्चन के लिए d y by d x की वैल्यू होगी। <clears throat> तो इसे आप अच्छे से नोट कर लें और इन क्वेश्चनों को आप वापस से भी देखा करें, जो भी आपको क्वेश्चन करवाए जाए आप उन्हें स्वयं भी एक बार हल किया करें। यदि आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम लगे तो आप मुझसे पूछें। ओके, धन्यवाद।